नमस्कार दोस्तों, स्टॉक मार्केट स्टडीज में फिर से एक बार आपको बहुत बहुत स्वागत है। तो आज यहाँ पे मैं बात करूंगा एक पावर जनरेट करने वाला कंपनीज के बारे में। देखिए, पावर जनरेट एंड डिस्ट्रीब्यूट जितने सारे कंपनीज करते हैं उनमें से आज जिस कंपनी के बारे में बात करूंगा वो टॉप टेन, अ, नंबर के अंदर आते हैं और कंपनी का जो रैंकिंग है वो बहुत नीचे है, क्योंकि कंपनी एक mid cap and small cap type company बोल सकते हैं। इसका मार्केट का 5000 करोड़ से भी नीचे है। तो एक छोटा कंपनी के बारे में डिस्कस करूंगा क्योंकि बहुत सारा कमेंट्स बहुत दिनों से आ रहा है कि बहुत सारे दोस्तों ने कमेंट करते जा रहे हैं कि ऐसे सर कंपनी, अ, के बारे में डिस्कस एक बार कर दीजिएगा जो अभी PENNY STOCK हो-, में चल रहा है, क्या फ्यूचर में वो एक फिर से मल्टीबैगर बन सकते हैं, फ्यूचर में जो हाई लेवल था उसका उस लेवल तक जा सकते हैं। तो चलो मैं उसी के बारे में डिस्कस करूंगा। कंपनी का नाम जो है वो आप पहले ही देख चुके हैं, इसका नाम है जयप्रकाश पावर वेंचर लिमिटेड। तो जयप्रकाश पावर वेंचर लिमिटेड के बारे में आज डिस्कस करूंगा। इसका टोटली बिजनेस है पावर सेक्टर के ऊपर। तो दो कंपनीज के डिटेल्स के बारे में डिस्कस करूंगा। उससे पहले मैं एक रिक्वेस्ट आपके साथ जरूर रखने वाला हूं, आप अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जरूर सब्सक्राइब कर लेना, और अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जरूर सब्सक्राइब कर लेना, और अभी तक अपने टेलीग्राम को ज्वाइन नहीं किया, डेली बेसिस आप पैसा कमाना चाहते हैं तो ऑब्वियसली आप जाकर ज्वाइन कर सकते हैं। तो कंपनी का बिजनेस क्या है पहले ही बता चुका हूँ, पावर जनरेट करना कंपनी का काम है। तो कंपनी दो तरीके से पावर जनरेट करते हैं, एक है हाइड्रो प्रोजेक्ट के माध्यम से, दूसरा है थर्मल प्रोजेक्ट के माध्यम से। आप सभी जानते हैं थर्मल प्रोजेक्ट मतलब कोयला के माध्यम से पावर जनरेट किया जाता है। तो कोयला आप सभी जानते हैं इंडिया के बाहर से करीबन 75% 78% से भी ज़्यादा कोयला बाहर की कंट्री से इंपोर्ट करना पड़ता है। जितना ज़्यादा इंपोर्ट करना पड़ेगा उतना ही ज़्यादा कॉस्ट लगेगा, क्योंकि देखिए डॉलर के प्राइस लगातार लगातार बढ़ते जा रहे हैं। अभी एक, एक, मतलब एक डॉलर का कीमत इंडियन रुपीज़ में 83 रुपीज़ के आसपास है, तो 82 83 रुपीज़ के आसपास है। तो उस बेसिस से देखा जाए तो कोयला का जो डिमांड है इन-, इंडिया में वो बहुत ज़्यादा है। तो उस डिमांड के कारण उसको ज़्यादा से ज़्यादा बाहर की कंट्री से खरीदना पड़ता है। तो इसीलिए इस तरीके से कंपनीज को जो मेन इश्यूज आते हैं वो है कॉस्टिंग का। तो खर्चा बहुत ज़्यादा होते हैं कंपनी का एक्सपेंस के हिसाब से, मत-, सॉरी मतलब कंपनी का इनकम के हिसाब से कंपनी का खर्चा जा-, खर्चा ज़्यादा हो जाता है। हाँ, एक प्रोजेक्ट है जिस प्रोजेक्ट से कंपनी का खर्चा कम होते हैं वो है हाइड्रो प्रोजेक्ट। तो हाइड्रो प्रोजेक्ट का कंपनी का जो प्रोजेक्ट है करीबन 400 मेगावाट का टोटल, अ, कंपनी पावर जनरेट करते हैं हाइड्रो प्रोजेक्ट के माध्यम से। और आप देखेंगे तो थर्मल पावर के माध्यम से कंपनी दो जगह पे कंपनी का थर्मल पावर है, एक है।
बीना थर्मल पावर प्लांट जहाँ पे 500 मेगावाट का, और, और एक है नीलगिरी थर्मल पावर प्लांट जहाँ पे, अ, टू इंटू सिक्स सिक्स जीरो, इसका मतलब दो अलग-अलग थर्मल पावर है, तो आप बोल सकते हैं सिक्स सिक्स जीरो, और इसका मतलब आप बारह सौ तेरह सौ मतलब मेगावाट का आप बोल सकते हैं। तो इस तरीके से कुछ डेटाबेस यहाँ पे देखने को मिला, तो आप थोड़ा सा आपको समझ में आ ही चुके होंगे कि कंपनी का बिजनेस क्या है। तो कंपनी का बिजनेस आपको मैं आपके, आपके सामने यहाँ पे रख चुका हूँ। तो 1320 करोड़ का, म, मतलब कोल का, सॉरी, अ, देखा जाए तो थर्मल पावर का प्रोजेक्ट है और 400 करोड़ का हाइड्रो प्रोजेक्ट है। तो क्या इस प्रोजेक्ट के बेसिस से कंपनी फ्यूचर में सस्टेन कर पाएंगे, फ्यूचर में जितने सारे इसका कंपटीटर है उसको उसके साथ लड़ पाएंगे? तो पहले एक पॉइंट्स मैं आपके साथ जरूर शेयर करूंगा। कंपनी का जो दोनों प्रोजेक्ट है, कंपनी सबसे ज़्यादा रेवेन्यूज कमाता है थर्मल पावर के माध्यम से। और आप सभी जानते हैं थर्मल पावर मतलब कोयला, कोयला का डिमांड बहुत ज़्यादा है, मैं पहले बता चुका हूँ। सप्लाई उतना ज़्यादा नहीं है और सप्लाई भी है तो उसको ज़्यादा पैसा देने के बाद ही मिलता है। तो ये एक बहुत बड़ा वीक पॉइंट है कंपनी के लिए, जहाँ पे कंपनी सबसे ज़्यादा रेवेन्यूज कमाता है उस प्रोजेक्ट में ही सबसे ज़्यादा कंपनी का खर्चा होते हैं। तो कंपनी प्रेशर में जरूर रहेगा, क्योंकि ग्लोबली मार्केट में अगर कोयला का दाम और भी बढ़ जाता है तो कंपनी के ऊपर बहुत बड़ा इम्पैक्ट देखने को मिलेगा। तो हाइड्रो प्रोजेक्ट जो है, हाइड्रो प्रोजेक्ट को कंपनी को बढ़ाना चाहिए, फिर भी कंपनी हाइड्रो प्रोजेक्ट के ऊपर 400 मेगावाट का टोटल पावर जनरेट करते हैं। तो ये था कंपनी का पॉइंट्स, कंपनी का डिटेल्स। अभी कंपनी का जो चीज़ आपको देखना चाहिए तो वो, वो है कंपनी का फाइनेंशियल डेटा। तो फाइनेंशियल डेटा के बारे में बात करूं तो कंपनी का जो क्वार्टर बेसिस रिजल्ट है, इस बार कंपनी ने क्या रिजल्ट किया वो दिखा दूं, 75 करोड़ का। पिछले बार धमाका रिजल्ट किया था करीबन 250 करोड़ के आसपास, पिछले सालों में भी करीबन 200 करोड़ के आसपास प्रॉफिट किया था। तो कंपनी में देखिए किस तरीके से परफॉर्मेंस चला है। कंपनी का परफॉर्मेंस इस तरीके से चलने के पीछे कारण है, आप ध्यान से देखना, ध्यान से देखना कि कंपनी एक बार बहुत ज़्यादा प्रॉफिट कर चुके हैं और उसके बाद उल्टा देखिए कंपनी लॉसेस कर रहा है। तो फिर से एक बार प्रॉफिट किया, फिर से लॉसेस। हाँ, लॉसेस जो हो रहा है छोटा-मोटा हो रहा है, प्रॉफिट जो हो रहा है बहुत ज़्यादा हो रहा है, ये एक अच्छी बात है, फिर भी कंटिन्यूअसली मेंटेन नहीं कर पा रहा है। इसका मतलब कंपनी का जो बिजनेस मॉडल्स है, उस मॉडल्स में जो मैनेजमेंट इसका टीम है, वो मैनेजमेंट टीम उतना ज़्यादा मुझे पॉजिटिव नहीं लगा उस टीम के ऊपर, क्योंकि टीम कंटिन्यूअसली बिजनेस को सस्टेन नहीं कर पा रहा है। तो आप कहेंगे सर कंपनी का सीजनेबल बिजनेस होगा, उस टाइम में पावर का आ, मतलब डिस्ट्रीब्यूशन कम होगा, ऐसे बिल्कुल भी नहीं। पावर का डिस्ट्रीब्यूशन हमेशा ज़रूरत है। क्या आपके आप क्या कहेंगे, चलो मैं अ, जब मतलब विंटर आ जाएगा तब मैं पावर कट कर दूंगा, जब समर आ जाएगा तब मैं लूँगा, तो ऐसे कुछ होता है क्या? कंटिन्यूसली होता है, कंटिन्यूसली चलते रहते हैं। तो हाँ, थोड़ा इधर उधर हो सकता है, इतना बड़ा डिफरेंस होना एक कंपनी के लिए एक वीकनेस है। तो कंपनी का जो बाकी पैरामीटर्स है उसके बारे में बात करूँ तो मैं पहले बता चुका हूँ पाँच हज़ार करोड़ के आसपास इसका मार्केट कैप है। पी रेशियो ठीक ठाक है, return of equity, return of capital employed एकदम वीक लेवल्स में है। एनुअली इनकम ठीक ठाक है, मगर कंपनी का कर्जा ज़्यादा है। देखिए जो कंपनी 5300 करोड़ का है और 4800 करोड़ का कर्जा लेके रखा है, उस कंपनी के ऊपर निवेश करने से क्या फ़ायदा होगा। फ्री कैश फ्लो के बारे में बात करूँ तो 742 करोड़ का टोटल हाथ में कैश है। अर्निंग पर शेयर देखिए एकदम नाका पर बराबर है। कंपनी का सेल्स ग्रोथ ठीक ठाक है, प्रॉफिट ग्रोथ भी ठीक ठाक है। फिर भी कंपनी का प्रॉफिट एंड लॉस के बारे में बात करूँ तो आप देखेंगे तो कंपनी बीच बीच में बहुत बार लॉसेस कंपनी कर चुके हैं, तीन चार बार कंपनी लॉसेस कर चुके हैं। अभी फिलहाल के लिए कंपनी प्रॉफिट कर रहा है, तो फ्यूचर में क्या होगा वो तो दिखाया जाएगा। तो कंपनी का रिटर्न ऑफ बेसिस के बारे में बात करूँ तो आप कहेंगे सर तीन साल में एक साल में तो हंड्रेड परसेंट तक कंपनी रिटर्न दे चुके हैं, क्या अभी मैं इस कंपनी को वो निवेश करना स्टार्ट कर दूँ? ऐसे बिल्कुल मत करिएगा। आप दस साल का फिगर देख लीजिएगा लॉसेस में, पाँच साल में लॉसेस में। कंपनी का सेल्स ग्रोथ का हालत आप सिर्फ इस बार देख चुके हैं, पहले बार देखेंगे मतलब पिछले सालों का देखेंगे तीन साल पाँच साल में तो नेगेटिव दिखेगा। साथ ही साथ कंपनी का प्रॉफिट लॉसेस का जो ग्रोथ है वो देखेंगे तो कंपनी पहले लॉसेस में था, प्रॉफिट ग्रोथ नेगेटिव में था, अभी पॉजिटिव में आया है, मगर कंपनी का रिटर्न ऑफ इक्विटीज नेगेटिव में है। तो कुछ पैरामीटर्स यहाँ पे बहुत बड़ा नेगेटिव दिखा रहा है। साथ ही साथ जो कंपनी का रिजर्व नेगेटिव में है उस कंपनी के ऊपर मैं पहले क्रॉस लगाना चाहता हूँ, चाहूँगा। और जो कंपनी का कर्जा कम हो रहा है ये बात अच्छी है। इन्वेस्टर जिस कंपनी के ऊपर भरोसा नहीं अभी दिखा रहा है, पहले देखिए डीएस के पास 47% होल्डिंग था, आज कितना 22% हो चुके हैं। पब्लिक देखिए 22% होल्डिंग रखे थे, आज 50% होल्डिंग है। प्रोमोटर खुद माल बेच रहे हैं, 29% होल्डिंग था, आज 24% होल्डिंग है। यहाँ से कुछ आपको सीखना चाहिए, यहाँ से कुछ आपको जानना चाहिए कि जो कंपनी का प्रोमोटर खुद वहाँ से माल बेचकर भाग रहा है, जिस कंपनी के F I S D S माल बेचकर भाग रहा है, तो उस कंपनी के ऊपर आप क्यों इंटरेस्ट दिखा रहे हैं? हाँ, आप कहेंगे सर मुझे अगर ये कंपनी अभी जो इसका प्राइस है, अभी जो इसका प्राइस है करीबन सात रुपीज़ आठ रुपीज़ के आसपास, अगर कंपनी अस्सी तक चला गया, जिसका जो हाई लेवल था उस लेवल तक चला गया, तो मेरा तो दस गुना फंड हो जाएगा। तो मैं तो इस कंपनी के ऊपर एक लाख रुपया निवेश करके रखा हूँ, तो मेरा तो दस गुना मतलब दस लाख रुपया हो जाएगा। क्या इसी तरीके से रिस्क लेकर आप काम करते हैं? अगर इसी तरीके से रिस्क लेकर आप काम करते हैं तो आप ऑब्वियसली एक मैं खुद के ओपिनियन के, मेरे एक्सपीरियंस के ओपिनियन से कहूँगा, आप बहुत बड़ा रिस्की गेम खेल रहे हैं। आपका जब कोई भी कंपनी में लॉस होगा ना, जब दस लाख आपका पूरा का पूरा डूब जाएगा, तब आप कहेंगे सर के बात सुन लेना चाहिए था। तो फिर भी मैं आपको ऐ-, ऐसे नहीं कहूँगा कि आप कल जाके माल बेच दीजिएगा, आप आपके रिसर्च के हिसाब से माल मतलब खरीदारी करके रखे हैं तो उसके हिसाब से कंटिन्यू करिए। और मेरे खुद के ओपिनियन के हिसाब से, अ, कहूँगा तो मेरे इस कंपनी के ऊपर कोई भी हिस्सेदारी नहीं है और मैं इस तरीके से कंपनी के ऊपर निवेश नहीं करना चाहता हूँ। तो पावर सेक्टर में अगर निवेश करना ही है तो बहुत बड़ा, बहुत बड़ा लीडर्स कंपनी है, उसके ऊपर मैं फोकस रखना चाहूँगा। तो आशा करता हूँ सारे जानकारी आपको मिल चुका है। मेरे वीडियो कैसा लगा जरूर कमेंट करना। इसी तरीके से वीडियो पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब भी करना। मिलते हैं नेक्स्ट नया स्टॉक लेके, तब तक के लिए अच्छे से रहिए, अपने ख्याल रखिए। Bye bye.